नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डोक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिसकस करेंगे की Apple Restit Tablet का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है। Apple Restit Tablet को कैसे लेना चाहिए? और Apple Restit Tablet की वज़से क्या side effects हो सकते हैं? और यहां भी डिसकस करेंगे कि एपल रिस्टेट टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए एपल रिस्टेट टैबलेट का उप्योग डाइबिती से पीडित व्यक्तियों में डाइबितिक निूरोपैथी को ठीक करने के लिए किया जाता है डाइबितिक निूरोपैथी शुगर की वजह से होने वाली एक समस्या है डाइबितिक निूरोपैथी होने पर शरीर की नसे कमजोर होकर डैमेज हो जाती है डाइबिटिक निूरोपैथी होने पर हाथों व पैरों में जलन होना, हाथों व पैरों में सुई चुबने जैसी समवेद ना होना, कोई चोट लगने के बाद दर्द का अनुभव ना होना, पैरों में इनफेक्शन होना और पैरों में अलसर होना आधी लक्षन डाइबिटि टबलेट डाइबिटिक नियूरोपेथी की वजह से, शरीर की नसों को डैमेज होने से रोपती है, और डैमेज हुई नसों को ठीक करने में मदद करती है. Apple Restate Tablet एक Salt नेम है Apple Restate Tablet को Aldonil और Alrista आधी ब्रैंड नेम से भी जाना जाता है Apple Restate Tablet 50MG वर 150MG की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है Side Effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में Apple Restate Tablet की वज़ह से कोई Side Effects नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में Apple Restate Tablet की वज़ह से कुछ सामान्य Side Effects हो सकते हैं जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, शरीर में ठकान वसुस्ती होना, नीम अधिक आना, सिर्चक्राना, सिरदर्ध होना और दस्त हो सकते हैं इसके अलावा कुछ व्यक्तियों में Apple Restate Tablet की वज़ह से लिवर एंजाइम भी बढ़ सकते हैं अब हम डिसकस करेंगे की Apple Restate Tablet को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है Apple Restate Tablet को खाना खाने से पहले लेना रेक्मेंडेड होता है आम तोर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर Apple Restate 50MG Tablet को दिन में 3 बार लेने की सला देते हैं और Apple Restate 150MG Tablet को दिन में एक बार लेने की सला देते हैं Apple Restate Tablet की खुराप उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको Apple Restate Tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए Apple Restate Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए दाइबितिक नियूरोपैथी को ठीक करने के लिए शरीर के बलड शुगर लेवल को नियंतरन में रखना बहुत ही जरूरी होता है इसलिए शरीर के बलड शुगर लेवल को समय-समय पर चेक करते रहना चाहिए इसके अलावा रेगुलर एक्सरसाइस करनी चाहिए Apple Restate Tablet का असर दिखने में 12 सबता तक का समय लग सकता है इसलिए आपको Apple Restate Tablet को डॉक्तर की सलाह के बिना लेना बंद नहीं करना चाहिए अगर किसी व्यक्ति को Apple Restate Tablet या इसके किसी भी इंग्रिडेंट से एलर्जी है तो ऐसे व्यक्तियों को Apple Restate Tablet का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को भी बताना चाहिए. अभी इसके बारे में परियाप देटा अवेलेबल नहीं है कि एपल री स्टेट टैबलेट प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को लुकसान पहुँचाती है या नहीं. इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए एपल री स्टेट टैबलेट का सेवन करना रेकमेंडेड नहीं है. प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को एपल री स्टेट टैबलेट को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं लेना चा आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.